हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam seven eight three पर। आज है 11 फरवरी 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 11 फरवरी 2023 के Daily Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, किसे मद्रास उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विक्टोरिया गौरी। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं विक्टोरिया गौरी। इन्हीं को मद्रास उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। वकील लक्ष्मण चंद्र विक्टोरिया गौरी ने मद्रास उच्च न्यायालय की अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने गौरी को मद्रास हाई कोर्ट की न्यायाधीश के रूप में शपथ लेने से रोकने के अनुरोध वाली याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया। मद्रास उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश टी राजा ने राष्ट्रपति द्वारा जारी नियुक्त आदेश पढ़ने सहित अन्य परंपराओं के बाद गौरी को अतिरिक्त न्यायाधीश पद की शपथ दिलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ पर भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गुलमर्ग। तो गुलमर्ग में भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है। भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्तरां इन दिनों विश्व प्रसिद्ध गुलमर्ग स्की रिसोर्ट में आने वाले पर्यटकों का ध्यान आकर्षित कर रहा है। कांच की दीवार वाले इस रेस्टोरेंट को गुलमर्ग के कोलाहोई ग्रीन हाइट्स होटल ने बर्फ के बीच में बनाया है। दो साल पहले इसी होटल ने गुलमर्ग में एक स्नो इग्लू बनाया था, जिसके प्रबंधन का दावा था कि यह एशिया का सबसे बड़ा स्नो इग्लू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय यूपीआई भुगतान सेवा प्रारंभ करने वाला पहला भुगतान ऐप कौन सा बन गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फ़ोनपे। तो अंतर्राष्ट्रीय यूपीआई भुगतान सेवा प्रारंभ करने वाला पहला भुगतान ऐप फ़ोनपे बन गया है।
फ़ोनपे ने यूपीआई इंटरनेशनल की शुरुआत की है, एक ऐसी सुविधा जिसके साथ अंतर्राष्ट्रीय गंतव्यों की यात्रा करने वाले फ़ोनपे उपयोगकर्ता विदेशी व्यापारियों को यूपीआई के माध्यम से और उस देश की मुद्रा में भुगतान कर सकते हैं। यूपीआई इंटरनेशनल के साथ फ़ोनपे भारत में सबसे व्यापक रूप उपयोग किया जाने वाला यूपीआई ऐप विदेश में भुगतान सक्षम करने वाली पहली भारतीय फिनटेक कंपनी बन गई है। फ़ोनपे के सह संस्थापक और सीईओ राहुल चारी ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय भुगतान सुविधा एक गेम चेंजर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट इतिहास में दो देशों के लिए शतक जड़ने वाले दूसरे क्रिकेटर कौन बन गए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गैरी बैलेंस। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं गैरी बैलेंस। यही टेस्ट क्रिकेट इतिहास में दो देशों के लिए शतक जड़ने वाले दूसरे क्रिकेटर बन गए हैं। टेस्ट क्रिकेट में इतिहास रचते हुए जिम्बाब्वे के गैरी बैलेंस ने दो देशों के लिए शतक जड़ने वाले दुनिया के दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं। जिम्बाब्वे का प्रतिनिधित्व करते हुए यह उनका पहला शतक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो और किस स्पेस एजेंसी द्वारा बनाया गया निसार उपग्रह सितंबर में भारत से लॉन्च होगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नासा। तो इसरो और नासा स्पेस एजेंसी द्वारा बनाया गया निसार उपग्रह सितंबर में भारत से लॉन्च होगा। National Aeronautics and Space Administration और इसरो द्वारा संयुक्त रूप से विकसित एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह सितंबर में संभावित प्रक्षेपण के लिए फरवरी 2023 के अंत में भारत भेजा जाएगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने भारत में भेजे जाने से पहले NASA ISRO synthetic aperture radar उपग्रह के अंतिम विद्युत परीक्षण की निगरानी के लिए हाल ही में कैलिफोर्निया स्थित नासा की जेट प्रणोदय प्रयोगशाला का दौरा किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 10 फरवरी। तो 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया गया है। विश्व दलहन दिवस दालों के मूल्य को स्वीकार करते हुए दालों के अंतर्राष्ट्रीय दिन के रूप में घोषित करने का प्रस्ताव रखा गया था। इस दिन को शुरू करने के पीछे का मकसद संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन के नेतृत्व में दालों के पोषण और पर्यावरणीय लाभों के बारे में जागरूकता बढ़ाना था। पहली बार यह दिन 2016 में मनाया गया था, जिसके बाद साल 2019 में 10 फरवरी को दलहन के अंतर्राष्ट्रीय दिन के रूप में घोषित किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित भारतीय सैन्य संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का नाम क्या है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, त्रिशक्ति प्रहार। तो हाल ही में आयोजित भारतीय सैन्य संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का नाम त्रिशक्ति प्रहार है। हाल ही में भारतीय सैन्य बलों ने त्रिशक्ति प्रहार नामक एक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का आयोजन बंगाल में किया। इस अभ्यास का उद्देश्य सेना, भारतीय वायुसेना और सीएपीएफ को शामिल करते हुए सुरक्षा बलों की युद्ध की तैयारी का अभ्यास करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र ने भारत के सर्वोच्च न्यायालय में कितने न्यायाधीशों की नियुक्ति की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पाँच। तो हाल ही में केंद्र ने भारत के सर्वोच्च न्यायालय में पाँच न्यायाधीशों की नियुक्ति की है। केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट में पाँच नए न्यायाधीशों की नियुक्ति की। अब एससी में न्यायाधीशों की कुल संख्या बत्तीस हो गई है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करने के बाद न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने डिजिटल भुगतान उत्सव का शुभारंभ किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अश्विनी वैष्णव। तो हाल ही में अश्विनी वैष्णव ने डिजिटल भुगतान उत्सव का शुभारंभ किया है। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी और संचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने 9 फरवरी 2023 को नई दिल्ली में डिजिटल भुगतान उत्सव का शुभारंभ किया और इसका उद्देश्य पूरे देश में डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पांचवी खुराक देने की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया। तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया देश ने 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पांचवी खुराक देने की घोषणा की है। अब जानते हैं ऑस्ट्रेलिया देश के बारे में। तो ऑस्ट्रेलिया जो देश है इसकी राजधानी कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं एंथोनी अल्बनीज। तो एक बार सभी प्रश्नों का रिवीजन कर लेते हैं। किसे मद्रास उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? तो विक्टोरिया गौरी को मद्रास उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। कहाँ पर भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है? तो गुलमर्ग में भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है।
अंतर्राष्ट्रीय यूपीआई भुगतान सेवा प्रारंभ करने वाला पहला भुगतान ऐप कौन सा बन गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय यूपीआई भुगतान सेवा प्रारंभ करने वाला पहला भुगतान ऐप फ़ोनपे बन गया है। टेस्ट क्रिकेट इतिहास में दो देशों के लिए शतक जड़ने वाले दूसरे क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो टेस्ट क्रिकेट इतिहास में दो देशों के लिए शतक जड़ने वाले दूसरे क्रिकेटर गैरी बैलेंस बन गए हैं। इसरो और किस स्पेस एजेंसी द्वारा बनाया गया निसार उपग्रह सितंबर में भारत से लॉन्च होगा? तो ये इसरो और नासा स्पेस एजेंसी द्वारा बनाया गया निसार उपग्रह सितंबर में भारत से लॉन्च होगा। विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया है? तो 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया गया है। हाल ही में आयोजित भारतीय सैन्य संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का नाम क्या है? तो हाल ही में आयोजित भारतीय सैन्य संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का नाम त्रिशक्ति प्रहार है। हाल ही में केंद्र ने भारत के सर्वोच्च न्यायालय में कितने न्यायाधीशों की नियुक्ति की है? तो हाल ही में केंद्र ने भारत के सर्वोच्च न्यायालय में पाँच न्यायाधीशों की नियुक्ति की है। हाल ही में किसने डिजिटल भुगतान उत्सव का शुभारंभ किया है? तो अश्विनी वैष्णव ने हाल ही में डिजिटल भुगतान उत्सव का शुभारंभ किया है। हाल ही में किस देश ने 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पांचवीं खुराक देने की घोषणा की है? तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया देश ने 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पांचवीं खुराक देने की घोषणा की है। तो हमने सभी प्रश्नों का रिवीजन अच्छी तरह से कर लिया है। कल की वीडियो में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में किसने आर्द्र भूमि संरक्षण के लिए आर्द्र भूमि बचाओ अभियान का शुभारंभ किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी भूपेंद्र यादव। तो हाल ही में भूपेंद्र यादव ने आर्द्र भूमि संरक्षण के लिए आर्द्र भूमि बचाओ अभियान का शुभारंभ किया है। आपके लिए आज का क्वेश्चन है, तुर्की और सीरिया में हाल ही में आए भूकंप के कारण भारत द्वारा चलाए जा रहे अभियान को क्या नाम दिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।